तो आज हम जानेंगे दो mukhi rekha के बारे में, और वो भी हर तरह की do mukhi rekha, जैसे कि सूर्य रेखा, हृदय रेखा, मस्तिष्क रेखा, जीवन रेखा, भाग्य रेखा और budh rekha. तो इनमें से कौन सी रेखा आपको फ़ायदा देती है और कौन सी नुकसान, तो उसे जानने के लिए video में बने रहिए। अब यहाँ पे हम सबसे पहले जान रहे हैं सूर्य रेखा को, और ये बनती है आपकी अनामिका उंगली के नीचे। और हाँ, आपको बता दें कि ये हमारे palmistry फ्री कोर्स की चौथी video है। और शुरुआत करने से पहले आपको बता दें कि अगर आप लड़के हैं तो अपने राइट हैंड में, अगर लड़की हैं तो अपने लेफ्ट हैंड में इस जानकारी को देखिएगा। अब आगे बढ़ते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पे जो do mukhi surya rekha होती है ये आपके करियर को सबसे ज़्यादा प्रभावित करती है। वो कैसे? अब देखिए, ज़्यादातर लोगों के हाथों में आपने देखा होगा कि एक mukhi surya rekha होती है, और अगर वो रेखा इस प्रकार से मस्तिष्क रेखा तक चली जाए, जिसे Mind line भी कहा जाता है, तो ये आपके सरकारी नौकरी के चांसेस को बढ़ा देती है। पर किसी किसी के हाथ में मस्तिष्क रेखा तक ये रेखा नहीं जा पाती है, और ज़्यादातर देखा भी जाता है कि ये रेखा हृदय रेखा से पहले ही रुक जाती है। तो इस कंडीशन में आपको मेहनत ज़्यादा करनी पड़ती है, स्ट्रगल भी बहुत ज़्यादा होता है। पर चिंता मुक्त हो जाइए, क्योंकि अगर आपके सूर्य पर्वत के ऊपर इस प्रकार से दो ब्रांचेस निकल रही हैं इस रेखा से, और वो भी ऊपर की साइड, ध्यान दीजिएगा ऊपर की साइड होनी चाहिए। अब यहाँ पे दोस्तों ये वाली कंडीशन आपके जीवन को दो मौके देगी। जी हाँ, यहाँ पे सबसे पहले तो आपको एक नहीं बल्कि ज़्यादा इनकम के सोर्स मिलेंगे। ये नहीं है कि आप एक जगह से ही पैसा कमाते रहेंगे पूरी लाइफ, यहाँ पे इनकम के सोर्स बढ़ेंगे, जो कि एक पॉजिटिव साइन नज़र आता है। वो कैसे? अब देखिए, पहले तो आप नौकरी कर सकते हैं, चाहे सरकारी है चाहे प्राइवेट है। अब यहाँ पे दोस्तों डिपेंड करता है आपके इंटरेस्ट पे। और जब आपने नौकरी की शुरुआत कर दी है तो उसके आने वाले पाँच से सात साल के अंदर जब आप नौकरी में कदम जमा लेंगे, उसके बाद आप साइड बिजनेस शुरू कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आप चाहे तो इस प्रकार से भी कर सकते हैं, या फिर एक साथ दो बिजनेस भी कर सकते हैं, या फिर मल्टीपल कार्य कोई भी कर सकते हैं। कहने का मतलब ये है कि इनकम का सोर्स एक नहीं, अलग-अलग रहेंगे। अगर एक में मंदी चल रही है तो दूसरा बढ़िया चल रहा होगा, और आपके जो पैसे की कमी है वो पूरी करते रहते हैं ये आपके इनकम के सोर्स। तो कभी भी धन की कमी नहीं होती है जब आपके जीवन में मल्टीपल इनकम के सोर्स बनने शुरू हो जाते हैं। तो इस प्रकार से जो है ये रेखा आपके जीवन को प्रभावित करती है करियर को लेके। पर एक बात को ध्यान रखिएगा कि यहाँ पे अगर ये रेखा नीचे की ओर इस प्रकार से दो मुखी है, मतलब कि नीचे की ओर खुली हुई है, तो इस कंडीशन में आपको सावधान रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि दोस्तों देखने को मिलता है कि यहाँ पे आपके साथ धोखा हो सकता है। हो सकता है कि पीठ पीछे आपके साथ कोई धोखा कर जाए। आप तो हर किसी के साथ खड़े रहते हैं हेल्प करने के लिए, अगर किसी को आपकी मदद चाहिए तो सबसे पहले आप आते हैं, पर जब शायद आपको ज़रूरत होगी, जब आप आगे चलकर कोई कार्य करने जा रहे हैं और कोई प्रॉब्लम आ रही है, तब शायद आपके साथ कोई ना खड़ा हो और पीठ पीछे कोई धोखा भी दे सकता है किसी कार्य में, या फिर आपने किसी को कुछ कहा था करने के लिए पर वो पूरा तो किया नहीं, उल्टा आपके साथ कोई फ्रॉड कर गया, तो इस प्रकार की कंडीशन भी बन सकती हैं। तो आपको यही रिकमेंड करेंगे दोस्तों कि अगर कोई कार्य करने जा रहे हैं तो थोड़ा चाहे लेट कर लीजिएगा, पर खुद से कीजिएगा, कोई पार्टनरशिप में मत कीजिएगा, वरना दोस्तों प्रॉब्लम हो सकती है। कहीं ना कहीं चांसेस बन सकते हैं कि ऐसी कंडीशन आ सकती है कि आपको धोखा मिले, और ज़्यादातर देखने को मिलता है कि ऐसे व्यक्ति जो हैं प्यार में धोखा भी खाते हैं। जी हाँ, रिलेशनशिप में तो और भी ज़्यादा धोखा देखने को मिलता है, क्योंकि इनका जो पार्टनर है हो सकता है कि इनको चीट कर जाए, या फिर कोई ना कोई इनके पीठ पीछे एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर कर रहा हो, या फिर एक्स्ट्रा रिलेशन रखा हो किसी और के साथ, तो प्रॉब्लम आ सकती है। या फिर कुछ लोग तो सिर्फ पैसा खाने के लिए ही जीवन में हमारे आते हैं। तो दोस्तों ऐसे लोगों से बचें, संभल के आगे हाथ बढ़ाएं दोस्ती का या फिर रिलेशनशिप के लिए। इसके बाद आती है दोस्तों आपके हाथ में बनने वाली दो मुखी हृदय रेखा, जिसे do mukhi heart line भी कहा जाता है। और आपको बता दें दोस्तों कि ये तीन पॉसिबिलिटीज़ बनाएगी, जिसमें से दो पॉजिटिव साइन हैं और एक नेगेटिव साइन है। तो सबसे पहले हम पॉजिटिव साइन के बारे में जानेंगे। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे ज़्यादातर लोगों के हाथों में सिंगल मुखी होती है, या तो ये गुरु पर्व तक चली जाती है या फिर ये बीच में ही रुक जाती है, छोटी रेखा होती है। तो अगर ये गुरु पर्व तक चली जाती है तो लव मैरिज के चांसेस बन जाते हैं। पर जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं दो मुखी रेखा है, तो अब यहाँ पे लव मैरिज होगी या फिर अरेंज। तो देखिए वो तो आपको बाद में बताएंगे, पहले जानते हैं इसके पीछे का असली रहस्य क्या है। देखिए दोस्तों, ये जो रेखा है विष्णु साइन का रूप ले लेती है। जी हाँ दोस्तों, ये इस प्रकार से जब शेप बनती है हृदय रेखा की तो ये विष्णु निशान की शेप होती है। और आपको बता दें कि ये उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा लकी है जो कि अपने जीवन में जल्द ही करियर में सेट होना चाहते हैं। जी हाँ, यहाँ पे भगवान की अपार कृपा रहती है और पॉसिबिलिटी बनती है कि जब आपने अपनी पढ़ाई पूरी की है।
तो पढ़ाई पूरी करते ही ये मान के चलिए कि तीन से चार साल के अंदर आप नौकरी पा लेते हैं, या फिर अगर बिजनेस सेट करना चाहते हैं तो बिजनेस भी सेट कर लेते हैं। और यहाँ पे पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा रहती है कि आप अपने करियर को कम उम्र में ही इस्टेब्लिश कर लेते हैं। और हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि पॉसिबिलिटी ये भी देखने को मिलती है कि ऐसे व्यक्ति जो हैं अपने फैमिली बिजनेस को आगे बढ़ाते हैं, जो कि परिवार में शुरू से ही चलता आ रहा है, उस बिजनेस को संभालेंगे और आगे करते चले जाते हैं। पर बहुत सारे लोग खुद से भी कार्य को शुरू करते हैं तो उस कार्य में भी जल्द ही सफलता को हासिल कर लेते हैं। और हाँ दोस्तों, अगर बात करें यहाँ पे लव मैरिज होगी या फिर अरेंज, तो आपको बता दें दोस्तों कि आपको फिर ये रेखा नहीं देखनी है, मतलब देखनी तो दो मुखी हृदय रेखा ही है, पर उसका जो मुख है ऊपर की ओर होना चाहिए। मतलब कि इंडेक्स फिंगर और मिडिल फिंगर के बीच में जो गैप होता है वहाँ पर अगर ये रेखा जा रही है तो दोस्तों ये आपके लव मैरिज के चांसेस को और भी ज़्यादा बढ़ा देगी। जी हाँ, अगर आप लव मैरिज में इंटरेस्टेड हैं तो यहाँ पे ये जो दो मुखी रेखा है ऊपर की ओर जाने वाली दोनों ही ब्रांचेस आपके चांसेस को बहुत ज़्यादा बढ़ाएंगी और घर वाले भी जल्दी मान जाते हैं। सबसे बड़ी बाधा यही होती है किसी भी लव मैरिज में कि घर वालों का सपोर्ट नहीं मिल पाता है, पर अगर इस प्रकार से रेखा बनी हुई है तो सपोर्ट भी मिलेगा और लव मैरिज के चांसेस भी ज़्यादा होंगे। और हाँ, अगर मान के चलिए कि ये रेखा नीचे की ओर बनी हुई है तो दोस्तों कहीं ना कहीं आपको संभल के आगे कदम बढ़ाना पड़ेगा। अगर आपको लग रहा है कि हाँ आपका रिलेशनशिप मजबूत है आपके पार्टनर के साथ और शादी के बाद जो है रिश्ता लॉन्ग टर्म चल पाएगा, क्योंकि देखिए जिम्मेवारियां और कॉम्प्रोमाइज़ तो चाहे लव मैरिज है चाहे अरेंज है उठानी ही पड़ेंगी आपको। पर अगर आपको लग रहा है कि आप तैयार हैं तो लव मैरिज की ओर कदम बढ़ाइए, वरना यहाँ पे आपके पास अरेंज मैरिज का भी ऑप्शन अवेलेबल है। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं। पर एक बात को ध्यान में रखना है दोस्तों, यहाँ पे ये जो आपको बात बताने जा रहे हैं ये इतनी ज़्यादा ज़रूरी है, कहीं आपके साथ कोई प्रॉब्लम ना हो जाए और फिर बाद में आपको पछताना पड़ेगा, क्योंकि बहुत सारे लोगों के हाथों में ये जो दूसरी ब्रांच निकलती है ये कई बार नीचे की ओर चली जाती है। एग्जाम्पल के लिए आप यहाँ पे देख सकते हैं, हृदय रेखा जो है एक ब्रांच ऊपर की ओर है, दूसरी ब्रांच जो है वो नीचे की ओर चली गई, मतलब कि मस्तिष्क रेखा या फिर jeevan rekha इसे भी काटती हुई नीचे की ओर निकल गई है और मंगल पर्वत में प्रवेश कर चुकी है। और आपको बता दें दोस्तों, अगर यहाँ तक आपकी हृदय रेखा पहुँच जाए तो कहीं ना कहीं संकट आ सकता है आपकी पर्सनल और प्रोफेशनल दोनों लाइफ के ऊपर, क्योंकि देखने को मिलता है दोस्तों कि शादी से पहले भी और शादी के बाद भी दिक्कतें खड़ी होती रहती हैं। जैसे कि शादी के लिए रिश्ता तो आता है पर बात पक्की नहीं हो पाती है, बार-बार कोशिश करने के बाद भी शादी का रिश्ता टलता ही चला जाता है।
तो इस प्रकार की दिक्कतें आती हैं और शादी की उम्र बढ़ती रहेगी। और आगे चलकर अगर शादी हो जाए तो शादी के बाद भी ग्रह क्लेश रहते हैं, मनमुटाव रहते हैं, छोटी छोटी बातों पे लड़ाई झगड़े हो जाना, तो इस प्रकार की दिक्कतें आती रहती हैं। और अगर करियर की बात करें तो करियर पर भी प्रभाव पड़ता रहता है, मतलब कि काम होते होते रह जाता है, बस मतलब मान के चलिए कि काम पूरा होने ही वाला है तो वो टल जाएगा या पोस्टपोन्ड हो जाएगा, मतलब कि समय पे काम तो हो ही नहीं पाता है। अगर किसी का कार्य दस दिन में होता है तो आपके तो पता नहीं बीस से तीस दिन लग जाएंगे। कहने का मतलब ये है, यहाँ पे आपको इसका निवारण करवाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपने नहीं किया तो दोस्तों ये प्रॉब्लम आती ही चली जाएंगी और कभी रुकने ही नहीं वाली। और अगर आपने उपाय कर लिया मंगल का तो आपको ये सभी प्रॉब्लम दूर होती नज़र आएंगी। और इसलिए आपको ये बताया है दोस्तों, ताकि आगे चलकर आप सावधान हो जाएं। इसके बाद आती है दो मुखी मस्तिष्क रेखा, जिसे Mind line भी कहा जाता है। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे प्रॉपर तरीके से मस्तिष्क रेखा दो ब्रांचेस में डिवाइड हो रही है। तो आपको बता दें कि इस प्रकार से अगर आपके हाथ में भी रेखा है तो देखने को मिलता है कि ऐसे व्यक्ति अपने जीवन में हायर स्टडी पर करेंगे, मतलब कि ज़्यादा पढ़ाई भी कर सकते हैं और पढ़ाई के दम पे भी आगे बढ़ते हैं, या फिर अपनी स्किल के दम पे आगे बढ़ेंगे। जी हाँ, कुछ लोग अपने स्किल या फिर टैलेंट के दम पे आगे बढ़ते हैं। काल्पनिक होते हैं ये ये कोई ना कोई टैलेंट छुपा के रखते हैं बहुत समय के लिए अपने अंदर, क्योंकि कई बार मजबूरियां आ जाती हैं या फिर पैसे की तंगी होती है, जिसकी वजह से इनको ना चाहते हुए भी वो कार्य करने पड़ जाते हैं जो ये बिल्कुल भी नहीं करना चाहते हैं। पर आगे चलकर अगर आप समय दें अपने स्किल को, अपने टैलेंट को, मतलब साइड में सीखते रहें, तो हो सकता है कि आगे चलकर पॉसिबिलिटी बन जाए और आप अपनी स्किल के दम पे आगे बढ़ते हुए उसे ही फुल टाइम करने लग जाएं और अपने पैशन को प्रोफेशन में आप बदल सकते हैं। यहाँ दोस्तों ये जो रेखा है बहुत कम लोगों के हाथों में बनती है और अगर बन रही है तो आपको एक अच्छा खासा ये कहिए कि चांस मिल रहा है, बस आप गवा रहे हैं उस चांस को। और यहाँ पे दोस्तों अगर इस प्रकार से रेखा होती है, आपको ये भी बता दें कि एक सावधानी रखनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। देखिए यहाँ पे जो रेखा है आपके हाथ में एक तो इस प्रकार से ब्रांच निकल गई, और अगर मान के चलिए दूसरी ब्रांच जो है अगर नीचे की ओर होती तो कोई दिक्कत नहीं थी, पर आप देख सकते हैं कि इसका मुख ऊपर की ओर है, या फिर अगर ये हृदय रेखा तक पहुंच जाए तो दोस्तों यहाँ पे दो पॉसिबिलिटीज़ बनती हैं। हो सकता है कि आपकी मैरिज लाइफ के कारण आपके करियर पे प्रभाव पड़ सकता है, मतलब जो आप करियर कर रहे हैं, जहाँ पे आप कार्य कर रहे हैं, तो मैरिज लाइफ के कारण प्रॉब्लम आ सकती है, या फिर दूसरी पॉसिबिलिटी में देखने को मिलता है इसका उल्टा हो सकता है, आपके करियर के कारण आपकी मैरिज लाइफ पे भी प्रभाव पड़ सकता है। तो आपको स्टेबिलिटी बना के रखनी पड़ेगी, बैलेंस डगमगा सकता है, तो आप ऐसा बिल्कुल भी नहीं चाहेंगे। तो पहले दिन से ही यहाँ पे आपको संभल के आगे कदम बढ़ाना है और ध्यान रखना है कि कहीं कोई ऊंच नीच ना हो जाए, और क्योंकि एक भी गलती हुई तो दोस्तों आपके जीवन में पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ दोनों ही हिल सकते हैं या डगमगा सकते हैं। तो इस केस को ध्यान में ज़रूर रखना है। एग्जाम्पल के लिए आप इस हाथ में भी देख सकते हैं, यहाँ पे जो मस्तिष्क रेखा है इसके दोनों ही ब्रांचेस नीचे की ओर हैं, दूसरा मुख भी नीचे की ओर ही बना हुआ है। जैसे कि पहले मैं आपको बना के दिखाया था, पहले हाथ की फ़ोटो में वहाँ पे ऊपर था, तो अगर नीचे है तो कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पे पॉजिटिव साइन है, पर अगर ऊपर की ओर है तो कहीं ना कहीं आपको अलर्ट हो जाने की ज़रूरत है। इसके बाद अब हम जानेंगे दो mukhi jeevan rekha के बारे में। ये आपके करियर और आपकी मैरिज लाइफ दोनों के ऊपर ही प्रभाव डालती है। वो कैसे, आइए जानते हैं। पर उससे पहले आपको बता दें कि अगर आप चाहते हैं हमसे पर्सनली बात करके अपनी समस्या का समाधान, तो लिंक मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन में हमारे Instagram और ट्विटर अकाउंट का। अगर आप दोनों अकाउंट से फॉलो कीजिए, जो भी पूछना चाहते हैं पूछ सकते हैं। तो दोस्तों पहले हाथ में देखिए, यहाँ पे जो है दो mukhi jeevan rekha हमें नज़र आती है और दोनों ही ब्रांचेस नीचे की ओर, मतलब कि अंदर की ओर झुकी हुई हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दूसरे हाथ में जो रेखा है उसकी ब्रांचेस बिल्कुल ही खुली हुई हैं, पर इसमें अंदर की ओर हैं, दोनों ही मुड़ी हुई हैं। तो आपको बता दें कि ये उनके लिए आपको संकेत बता रही हैं जो करियर में आगे चलकर विदेश में जाके कार्य करना चाहते हैं। जी हाँ दोस्तों, ये अगर आप विदेश जाके कार्य करेंगे, वहाँ पे जाकर आप पैसा भी कमाएंगे, वहाँ पे आपको सफलता भी मिलेगी, पर कहीं ना कहीं वतन वापसी के चांसेस हमें ज़्यादा नज़र आते हैं। मतलब पक्के होने के चांसेस कम रहेंगे और वापसी के चांसेस ज़्यादा रहेंगे अगर अंदर की ओर दोनों ही रेखाएं मुड़ जाती हैं जीवन रेखा की। पर उसके उलट अगर यहाँ पे हम देखें तो जीवन रेखा जो है प्रॉपर तरीके से बनती हुई हमें नज़र आती है और दोनों ही ब्रांचेस खुली हुई हैं, मतलब कि एक दूसरे से बिल्कुल ही अलग जा रही हैं। तो इस कंडीशन में दोस्तों विदेश जाएंगे, वहाँ पर जाकर आप पक्के हो सकते हैं और अगर आप चाहें तो सफलता बहुत बड़ी मिलेगी जितना आप वहाँ पे कार्य करेंगे। अब यहाँ पे दोस्तों वतन वापसी के चांस हैं, पर फिर भी आपके यहाँ पे यात्राएं ज़्यादा रहेंगी, कार्य के कारण ही आपका ऐसा कुछ मतलब आप काम करेंगे जॉब या बिजनेस जिसमें आपको एक जगह से दूसरी जगह, दूसरी से तीसरी जगह ट्रैवल करना पड़ सकता है, चाहे आप विदेश में रह के कार्य करें, चाहे अपने ही देश में रह के कार्य करें। कहने का भाव ये है कि कर्मभूमि जन्मभूमि से दूर रहती है। अब ये तो बात हो गई करियर के रिलेटेड, अब हम जानेंगे शादी के रिलेटेड आप यहाँ से क्या पता कर सकते हैं। और ये जानकारी दोस्तों बहुत इंटरेस्टिंग है, क्योंकि देखने को मिलता है कि अगर इस रेखा की हम बात करें पहले तो मतलब दोनों ही ब्रांचेस अंदर की ओर हैं, तो इस कंडीशन में आपकी जो शादी है वो आसपास के एरिया में होती है। जी हाँ दोस्तों, देखने को मिलता है कि ज़्यादा दूरी नहीं होती है जहाँ पे आपका रिश्ता पक्का हुआ है, या तो आसपास के कोई गांव या शहर में होगी या फिर हो सकता है कि लोकल शहर में ही हो जाए। जी हाँ, देखने को मिलता है कि लोकल एरिया में भी कई बार शादी हो जाती है अगर इस प्रकार से रेखा अंदर की ओर मुड़ी हुई होती है। और दूसरी कंडीशन में अगर यहाँ पे हम देखें तो इस कंडीशन में जो है दोस्तों, दो मुखी ब्रांचेस जो हैं बाहर की ओर हैं जीवन रेखा की, तो शादी बहुत ज़्यादा दूर भी हो सकती है। कहने का मतलब ये है कि अलग स्टेट भी हो सकता है, अलग कल्चर भी हो सकता है आपके पार्टनर का। और कई बार अगर शादी मान के चलिए कि आसपास के एरिया में हो भी जाए तो फिर भी आपको अपने काम की वजह से या फिर अपने पार्टनर के काम की वजह से दूर रहना पड़ जाता है अपने परिवार से। तो यहाँ पे दोस्तों कहीं ना कहीं पॉसिबिलिटी बनती है कि आपको यहाँ पे दूर शादी का योग देखने को मिलेगा। इसके बाद आती है दोस्तों आपके हाथ में बनने वाली दो मुखी भाग्य रेखा, जिसे फेट लाइन भी कहा जाता है। अब यहाँ पे इसके पीछे का क्या रहस्य है, आइए जानते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपके हाथ में दो मुखी भाग्य रेखा बनी हुई है तो यहाँ पे डिपेंड करता है कि इसकी डायरेक्शन किस साइड है। पहली डायरेक्शन हो सकता है केतु पर्वत की ओर है और दूसरी डायरेक्शन हो सकता है कि चंद्र पर्वत की ओर है। यहाँ पर होता है चंद्र का पर्वत। तो आपको बता दें, एक सिंगल मुखी जो, एक मुखी जो भाग्य रेखा होती है उसके पर्सपेक्टिव से बताते हैं कि अगर यहाँ पे आपकी केतु पर्वत से रेखा निकलती है तो ये बिजनेस वालों को फ़ायदा देती है, और अगर ये चंद्र पर्वत से निकलती है तो ये जॉब वालों को फ़ायदा देती है, या फिर इनके जीवन में ट्रैवल ज़्यादा रहता है। तो इस प्रकार से भाग्य रेखा काम करती है। पर यहाँ पे आप देखिए कि दोनों ही रेखाएं हैं, तो इस कंडीशन में आप क्या करेंगे? यहाँ पे बहुत लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, उलझ जाते हैं कि किस ओर कदम बढ़ाएं, क्या करें क्या ना करें। तो दोस्तों इस पॉसिबिलिटी में आपको चिंता करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि देखने को मिलता है कि आपको दोनों ही चांस मिल रहे हैं, जॉब में जाने के भी और बिजनेस में जाने के भी। अब बहुत सारे लोग दोस्तों मेहनत करते हैं, किसी किसी को तो एक मौका नहीं मिल पाता और यहाँ पर आपको दो दो मौके मिल रहे हैं, तो छोड़ना नहीं है। पर एक बात को ध्यान में रखिएगा कि जब भी कोई कार्य करने जाएँ तो वहाँ पे जो उस कार्य को ऑलरेडी कर रहे हैं, जो एक्सपर्ट हैं, जो कई कई सालों से उस कार्य को कर रहे हैं, उनसे राय लीजिए, या आपसे कोई बड़ा है उनसे राय लीजिए कि क्या ये कार्य सही है या नहीं। और अगर आपको लग रहा है कि आपके लिए ये कंफर्टेबल है या फिर आप कर पाएंगे, तभी आगे कदम बढ़ाइएगा, वरना फिर आपके पास दूसरा ऑप्शन तो अवेलेबल है ही, मतलब भाग्य रेखा आपको दूसरा मौका तो दे ही रही है। तो इस प्रकार से आप आगे बढ़ सकते हैं। पर एक सावधानी रखिएगा, यहाँ पे ये जो भाग्य रेखा है कंप्लीट नहीं है। जी हाँ दोस्तों, ये दो मुखी भाग्य रेखा हाथ में होते हुए भी आपको प्रॉपर फायदा नहीं दे पाएगी। एग्जाम्पल के लिए आप यहाँ पे देख सकते हैं कि दो मुखी भाग्य रेखा है और वो शनि पर्वत से निकल के आती है और नीचे की ओर खुल जाती है, तो ये रेखा आपको फायदा देगी। और मान के चलिए कि रेखा बीच में से टूटी हुई निकली तो आपकी जो उम्मीदें हैं वो तो बिखर जाएंगी, क्योंकि डिसअपॉइंटमेंट बहुत बड़ी होगी जब ये कार्य पूरा करके नहीं दे पाएगी रेखा। तो रेखा कंप्लीट होनी ज़रूरी है, दोष मुक्त होनी ज़रूरी है। अब आपके हाथ में ये रेखा कंप्लीट है या नहीं और दो मुखी है या एक मुखी, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और इसके बाद आती है दोस्तों do mukhi budh rekha, जिसे मरकरी लाइन भी बोला जाता है। अब यहाँ पे बहुत सारे लोगों के हाथों में ये एक मुखी या फिर इसके साथ और कई रेखाएं देखने को मिल जाएंगी। पर आपने शायद कहीं से सुना होगा या फिर आपको किसी ने बताया होगा कि अगर दो रेखाएं होती हैं तो दो शादियां होंगी, पर यह बिल्कुल ही गलत है, आप इसे खारिज कर सकते हैं दोस्तों। अब मान के चलिए तीन से चार रेखाएं हैं तो क्या तीन चार शादियां होंगी? और वो भी आज के मॉडर्न टाइम में ये बात बिल्कुल भी सही नहीं बैठती है। तो यहाँ पर आपको बता दें कि अगर ये एक रेखा आगे जाके दो हिस्सों में डिवाइड हो जाए इस प्रकार, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, तो दोस्तों ये एक सटीक तरीका है जानने का कि आपकी दूसरी शादी होगी या फिर नहीं। तो आपको दो रेखाएं नहीं देखनी है, इस प्रकार से एक ही रेखा देखनी है जो दो हिस्सों में डिवाइड हो जाए आगे चलकर। इस पॉसिबिलिटी में कहीं ना कहीं चांसेस बन सकते हैं दूसरी शादी होने के। तो आपको किसी भी अफवाह में नहीं फंसना है, ये है सटीक तरीका। अब आपके हाथ में budh rekha एक मुखी है या दो मुखी, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और हाँ दोस्तों, अगर आपके शादी के रिलेटेड कोई भी सवाल है तो इस video पे क्लिक कीजिए, यहाँ पर प्रॉपर डिटेल के साथ शादी के हर सवाल का जवाब दिया गया है। और हाँ, ये हमारे फ्री कोर्स की ही video है, तो यहाँ पर आप आसानी से सीख भी पाएंगे। तो जल्दी से क्लिक कीजिए, वहाँ पे मिलते हैं।